हेलो फ्रेंड स्वागत है आपका अपने चैनल आस क्लास में आज की इस वीडियो में जीव बिग्यान के काफी महत्पुड पाथ हमारा परियावरण के 35 महत्पुड अब्जेक्टी प्रश्न हम आपको बताएंगे यह जो 35 अब्जेक्टी प्रश्न है यह आपके बोड परिक्षा के लिए काफी महत्पुड है तो एक भी प्रश्न आप लोग स्कीब मत कीजिएगा वीडियो को प्लीज आप लोग सुरू से लेके अंतक देखिएगा और इस 35 अब्जेक्टी प्रश्न में से जो भी प्रश्न आपको याद नहों तो प्लीज आप लोग उसे नोटबुक पे लिख के जरूर याद कर लीजिए गा चैनल को अभी तक आप सबस्क्राइब नहीं किये तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए गा और सबस्क्राइब करने के बाद एक बेल आइकन आता है तो बेल आइकन को दबा के ओल पे कर लीजिएगा ताकि जब भी लाइफ क्लास हो तो आपके पास नोटिफीकेशन पहुंसता रहे और जितना भी हम आपको अबजेक्टी प्रशने बताएंगे वो NCRT पैटरन के अधार पर ही बताएंगे तो वीडियो को प्लीज आप है कि प्रिथ्वी पे उर्जा का एक मात्र सुरोत क्या है तो सूरे है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे एउप्षन बिलकुली सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रशने दो नंबर दो नंबर प्रशने की धरती का कितना परतिसत भाग पानी है एउप्षन 80% B उप्षन 71% C उप्षन 75% D उप्षन 90% दो नंबर भी प्रशने काफी महत्पुड है यहाँ पे आपको बताना है कि धरती का कितना परतिसत भाग पानी है तो 71% भाग पानी है इसे आपको याद रखना है यहाँ पे B उप्षन बिलकुली सही हो जाएगा और 29% भाग प्रश्ण है कि वायू मंडल का कितना परतिसत भाग नाइट्रोजन गैस है ए उप्सने 78 परतिसत बी उप्सने 70 परतिसत सी उप्सने 75 परतिसत डी उप्सने 90 परतिसत यहां पर आपको बताना है कि वायू मंडल का कितना परतिसत भाग नाइट्रोजन गैस है तो 78 परतिसत भा तो नाइट्रोजन गैस सबसे अधिक पाया जाता है तो ये भी साथ में आपको याद रखना है काफी महत्पुड महत्पुड पैतिस अबजेक्टी प्रशन है तो एक भी प्रशन आप लोग स्कीप मत किजिएगा विडियो को प्लीज आप लोग सुरू से लेके अंतक देखिएगा और इसमें से जो भी प्रशन आपको याद नहों तो प्लीज आप लोग उसे नोटबुक पे लिखके ज़रूर याद कर लिजिएगा आईए देखते हैं अगला प्रशन चार नंबर प्रशन है कि वर्सा जल का संचेयन क्या कहलाता है एउपसने तलाब बी उपसने कुआं सी उपसने जल प्रबंधन डी उपसने इन में से कोई नहीं यहाँ पर आपको बताना है कि वर्सा जल का संचेन क्या कहलाता है तो जल प्रबंधन कहलाता है इसे आपको याद रखना है यहाँ पर C-Option बिलकोली सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रशने 5 नमबर प्रशने की प्राकिरती में ओक्सीजन का संतूलन कैसे बना रहता है A-Option संयोजन किरिया के द्वारा B-Option प्रकास संसलेशन के द्वारा C-Option अपघटन के द्वारा D-Option इनमें से कोई नहीं यहाँ पर आपको बताना है कि प्राकिरती में ओक्सीजन का संतूलन कैसे बना रहता है तो प्रकास संसलेशन के द्वारा बना रहता है इसे आपक पोधे क्या करते हैं प्रकास संसलेशन की किरिया में इस कारबन डायोकसाइट को ग्रहण करते हैं और ओक्सीजन को छोड़ते हैं तो ऐसे ही प्राकीर्थी में ओक्सीजन का संतुलन बना रहता है तो यहां पर B option बिल्कुली सही हो जाएगा वीडियो को लाइक नहीं कियें तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक भी कर दिजेगा ये देखते हैं अगला प्रशने 6 नंबर 6 नंबर प्रशने है कि 6 योग ये प्राकृतिक संसाधन है A option ने कोईला B option ने पेट्रोलियम C option ने प्राकृतिक गैस D option ने सभी यहाँ पर आपको बताना है कि 6 योग यानि खतम होने योग ये प्राकृतिक संसाधन कोई है तो कोईला भी है पेट्रोलियम भी है और प्राकृतिक गैस भी है यानि ये जो तीनो है यह च्छाय योग यह प्रकृतिक संसाधन है यानि यहाँ पर D option बिलकुल ही सही हो जाएगा आएए देखते हैं अगला प्रशने 7 नंबर 7 नंबर प्रशने है कि प्रकृतिक संसाधन है A option है 1, B option है जल, C option है कोईला, D option है सभी यहाँ पर आपको बताना है कि प्रकृतिक संसाधन है तो जो 1 है यह भी प्रकृतिक संसाधन है जो जल है यह भी प्रकृतिक संसाधन है और जो कोईला है यह भी कह है प्रकृतिक संसाधन है यानि यह तीनों कह है प्रकृतिक संसाधन है इसलिए यहाँ पर D option बिलकुल ही सभी यहाँ पर क्या हो जाएगा सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रशने आठ नमबर प्रशने कि गंगा पर दूसर के लिए उत्तरदाई कौन नहीं है A उपसे ने गंगा में मचली पालना, B उपसे ने गंगा में सो डालना, C उपसे ने गंगा में रशायनिक अपसिस्ट को डालना, D उपसे ने इनमें से कोई नहीं यहाँ पे आपको बताना है कि गंगा परदूसर्ड के लिए उत्तरदाई कौन नहीं है तो गंगा में मचली पालना यह गंगा परदूसर्ड के लिए उत्तरदाई नहीं है यहाँ पे यह उप्सन बिल्कुली सही हो जाएगा यहाँ पर A option बिलकुली सही हो जाएगा, आइए देखते हैं अगला प्रश्ण नौ नंबर, नौ नंबर प्रश्ण है कि निम्न में से सबसे उचा बांध कौन है, A option है टिहरी बांध, B option है भाखडा बांध, C option है दोनों, D option है इन में से कोई नहीं, यहाँ पर आपको बताना है, कि निम्न में से सबसे उचा बांध कौन है, तो टिहरी बांध सबसे उचा बांध है, इसे आपको याद रखना है, यहाँ पर A option बिलकुली सही हो जाएगा, एक प्रश्ण यह भी पूछा जाता है, कि टिहरी बांध किस नदीप है, तो भागी रथी नदीप है, तो यह भी साथ में आपको याद रखना है, आईए देखते हैं, अगला प्रश्ण दस नमबर, प्रश्ण है कि स्वक्ष जल का पी एच मान होता है, आपको बताना है, तो साथ होता है, इसे आपको याद रखना है, यहाँ पर A option बिलकुली सही हो जाएगा, अगर किसी विलियन का पीएच मान साथ से कम होगा तो वो अमलिय होगा तो ये भी आपको याद रखना है और अगर किसी विलियन का पीएच मान साथ से अधिक होगा तो वो छारिय होगा तो ये भी साथ में आपको याद रखना है आईए देखते हैं अगला प्रशनी ग्यार नंबर ग्यार नंबर प्रशन है कि परियावरण दिवस कब मनाया जाता है A उप्सने 5 जून को B उप्सने 17 नौंबर को C उप्सने 1 माई को D उप्सने 8 जनवरी को यहाँ पर आपको बताना है कि परियावरण दिवस कब मनाया जाता है तो परियावरण दिवस 5 जून को मनाया जाता है, इसे आपको याद रखना है, यनि यहाँ पर एउप्सन बिलकोली सही हो जाएगा, काफी महतपुड महतपुड 35 अबजेक्टी प्रशन है, तो एक भी प्रशन आप लोग स्कीप मत किजिएगा, विडियो को प्लीज आप लो बारा नंबर प्रशन है कि चिपको अंदोलन के अगरीन नेता कौन है, अपसे तो शुनदरलाल बहुगूडा हैं इसे आपको याद रखना है यहाँ पे ए ओप्सन बिल्कुली सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रश्णे तेरा नंबर प्रश्णे है कि वे पदार जो जैविक प्रकरम द्वारा अपघटित हो जाते हैं उसे क्या कहते हैं ए ओप्सने जैविक प्रकरम द्वारा अपघटित हो जाते हैं तो वे पदार जो जैविक प्रकरम द्वारा अपघटित नहीं होते हैं उसे अजैव निम्नकरण यह कहते हैं तो ये भी साथ में आपको याद रखना है आईए देखते हैं अगला प्रश्णे चौदा नंबर प्रश्णे है कि वथन रखचड का उपाए है ए ओपस ने नए वरिक्छारों पन बी ओपस ने वनों की कटाई पर रोक सी ओपस ने जनसंक्या वरिधी पर रोक डी ओपस ने इनमे यहाँ पर आपको बताना है कि वन सनरक्षण का उपाय है तो यहाँ पर देखिए वन सनरक्षण का पहला ही उपाय होता है नए विरिक छारोपन यह भी क्या है वन सनरक्षण का उपाय है यहाँ पर दूसरा देखिए वनों की कटाई पर रोक और तीसरा यहाँ पर देखिए जन संक्या ब्रिधी परोग अगर जन संक्या जितना ही अधिक बढ़ेगा उतने ही मनुस्यों को वनों की ओसकता पड़ेगी और जन संक्या जितना ही कम रहेगा उतने ही मनुस्यों को वनों की कम ओसकता पड़ेगी इसलिए जन संक्या ब्रिधी परोग भी क्या है वन संरक्ष आपर आपको बताना है कि निमन मेंगे हुआ यांपर आपको बताना है कि वो कौन सा पदार थे जो सड़ता गलता नहीं है तो जो पलास्टिक होता है कितने समय तक रख दीजी, यह क्या होगा, सड़ेगा गलेगा नहीं, यहाँ पर A option बिलकुली सही हो जाएगा, यह देखते हैं, अगला परशने 16 नंबर, 16 नंबर परशने है कि निम्न में से कौन एक भूमिगत जल का उदाहरण है, A option नदी, B option एक कुवा, C option एक तलाब, D option समंदर, तो यहाँ पर आपको बताना है कि निम्न में से कौन एक भूमिगत जल का उदाहरण है, तो जो कुवा है, यह एक भूमिगत जल का उदाहरण है, इसे आपको याद रखना है, यहाँ पर B option बिलकुली सही हो जाएगा, आईए देखते हैं, अगला परशने 17 नंबर 17 नंबर परशन है कि निम्न में से कौन सा स्वक्ष इंधन है, इसमें से आपको बताना है कि कौन सा स्वक्ष इंधन है, ए उपसे ने कोईला, बी उपसे ने लकडी, सी उपसे ने प्राकृतिक गैस, डी उपसे ने इनमें से सभी तेहां पर आपको बताना है कि निम्न में स कौन स्वक्ष इंधन है यानि वे इंधन स्वक्ष इंधन किसे कहते हैं तो वे इंधन जिसका उसमियमान अधिक हो और उसे जलाने पर या दहन करने पर बहुत ही कम मात्रे में परदूसर निकले उसे हम स्वक्ष इंधन या अच्छा इंधन कहते हैं तो यहाँ पर प्रकृति किरण को कौन छानने का कारे करता है यहाँ पर आपको बताना है कि परावैगनी किरण को कौन छानने का कारे करता है तो ओजोन परत करता है इसे आपको याद रखना है यहाँ पर आपको याद रखना है यहाँ पर आपको याद रखना है और यह जो परावैगनी किरण है यह धर्ती पर अगर आ जाए गलती से तो मनुस्यों में चर्म रोग या चमड़ा का कैंसर यानि स्किन डिजीज यहां पर बहुत ही ज़्यादा उत्पन होने लगता है इस परावैगनी किरण से तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है आईए देखते हैं अगला परशने 18 न तो यहां पर आपको बताना है कि जो ओजोन परत होता है उसका निर्माड होता है किस से तो ओक्सीजन के तीन अड़ों से मिलकर बना होता है यह ओजोन इसे आपको याद रखना है यहां पर बी उप्सन बिलकुली यहां पर बिलकुली सही हो जाएगा ओजोन यहां पर तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है आईए देखते हैं अगला प्रश्ण 20 नमबर प्रश्ण है कि परावैगनी किरण से कौन सा रोग होता है ए उपसे ने सरदी, बी उपसे ने बुखार, सी उपसे ने त्वचा केंसर, डी उपसे ने इन में से कोई नहीं तेहां पर अपको बताना है कि परावैगनी किरण से कौन सा रोग होता है तो तोचा केंसर होता है, इसे आपको याद रखना है यहाँ पर C-Option बिलकुली सही हो जाएगा, जो परावैगनी किरण होती है, यह सूरिय के परकास के साथ आती है, लेकिन वायू मंडल में एक होता है, यहा परवयगनी की रण है यह धरती पे सीधे आएगी और जब सीधे आएगी तो मनुस्यों में बहुत ही हानिकारक बिमारी त्वचा का कैंसर उत्पन करेगा यह परवयगनी की रण तो यह भी साथ में आपको याद रखना है आईए देखते हैं अगला प्रशने 21 नमबर 21 नमब आपको बताना है कि ओजोन परत को नस्ट कौन कर रहा है तो यह जोक से यह घ्यास होता ही यह वाययो मैंडल में ओजोन परत है इसे नस्ट कौन कर रहा है तो यहाँ पर CFC गैस होता है जो फ्रीजों से निकलता है यह क्या कर रहा है ओजोन परत को नश्ट कर रहा है और धर्ती पर परावैगनी किरण यहाँ पर आ रही है जिसके कारण आज कल स्कीन प्रोब्लम बहुत ही स्कीन में जो बिमारिया होती है वो सबसे ज़्यादा कर रहा है आईए देखते हैं अगला परशने 22 नंबर 22 नंबर परशने की CFC का व्यापक उप्यों किस में होता है यह उपसे ने एयर कंडिशनरों में वी उपसे ने रेफ्रिजरेटरों में C-Option है, इन जनों में, D-Option है इन में से सभी में, तहां पर आपको बताना है कि जो chlorofluorocarbon है इसका ब्यापक उपियो किसमे होता है, तो air conditioner हो में भी होता है refrigerator होता है और इन जनों में भी होता है यानि इन तीनों में होता है, यानि यहां पर D-Option बिलकुल ही सही हो जाएगा और CFC गैस किसे हानी पहुंचाता है तो जो ओजोन परत होता है उसको ये नस्ट करने का कारे करता है और जो ओजोन परत होता है ये क्या करता है जो परावेगनी किरण आती है इसे छानने का कारे करता है तो ये भी बोड परिक्षा में बहुत बार पूछा गया है कि CFC है या CFC का पूरा नाम क्या है तो क्लोरो फ्लोरो कार्बन होता है इसे आपको याद रखना है यहाँ पर A option बिलकुल ही सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रशने 24 नंबर 24 नंबर प्रशने है कि OJON के A काणू में कितने परमाडू होते हैं A option है 1, B option है 2, C option है 3, D option है 4 तेहां पर आपको बताना है कि OJON के A काणू में कितने परमाडू होते हैं तो 3 परमाडू होते हैं इसे आपको याद रखना है यनि यहाँ पर C option बिलकुली सही हो जाएगा काफी महत्पुण महत्पुण 35 objective प्रशन है तो एक भी प्रशन आप लोग skip मत किजिएगा वीडियो को प्लीज आप लोग शुरू से लेके अंतक देखिएगा और इसमें से जो भी प्रशन आपको याद नहों तो प्लीज आप लोग उसे notebook पर लिके जुरूर याद कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक नहीं कियें तो प्लीज आप लोग वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा यह देखते हैं अगला प्रशन है यहाँ पे 25 नंबर 25 नंबर प्रशन है कि ओजोन परत पाई जाती है A उप्सेने stratosphere में B उप्सेने exosphere में C उप्सेने ionosphere में D उप्सेने troposphere में तेहाँ पर आपको बताना है कि जो ओजोन परत होता है वो किसमें पाई जाता है तो यह stratosphere में पाई जाता है इसे आपको याद रखना है यनि यहाँ पे A-Option बिल्कूल ही सही हो जाएगा और हिंदी में इसे समताप मंडल बोला जाता है तो इसे भी साथ में आपको याद रखना है आईए देखते हैं अगला प्रशने 26 नंबर 26 नंबर प्रशन है कि अंटार्क्टिका के उपर ओजोन अस्तर में आई कमी को क्या कहा जाता है काफी महत्पुड प्रशन है A-Option ने CFC, B-Option ने Aerosol, C-Option ने ओजोन छिदर, D-Option ने इन में से कोई नहीं यहाँ पर आपको बताना है कि अंटार्क्टिका के उपर ओजोन के अस्तर में आई कमी को क्या कहते हैं तो ओजोन छिदर कहते हैं इसे आपको याद रखना है यहाँ पर C-Option बिलकुली सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रशने 27 नंबर 27 नंबर प्रशन है कि न निमने में से कौन उत्पादक है A-Option इसे आपको याद रखना है यहाँ पर D-Option बिलकुली सही हो जाएगा यह देखते हैं अगला प्रशने 28 नंबर 28 नंबर प्रशने कि प्रस्थितिक तंतर में उर्जा का प्रवा होता है A option ने 1 DCA, B option ने 2 DCA, C option ने 2 DCA, D option ने इन मैंसे कोई नहीं यहाँ पर आपको बताना है कि परिस्तिथिक तंत्र में उर्जा का प्रवा होता है तो 1 DCA होता है इसे भी आपको याद रखना है काफी महत्पुड प्रशन है यहाँ पर A option बिलकुली सही हो जाएगा आईए देखते हैं अगला प्रशन 29 नंबर, 29 नंबर प्रशन है कि परियावरण के अंतरगत आते हैं A option ने जल मंडल, B option ने अस्थल मंडल, C option ने वायू मंडल, D option ने इन मैंसे कोई नहीं तो हाँ पर आपको बताना है कि परियावरण के अंतरगत आते हैं यहाँ पे बिल्कुली सही हो जाएगा, यहाँ पे इन में से सभी क्या हो जाएगा, बिल्कुली सही हो जाएगा, यहाँ पे D option बिल्कुली सही हो जाएगा, यह देखते हैं अगला प्रशने 30 नमबर, 30 नमबर प्रशने है कि निमन में से कौन अहार स्रिंखला का निर्माड कर करते हैं तो घास को कौन खाता है हिरन खाता है और हिरन को कौन खाता है बाग खाता है तो यहाँ पर अहार सरिंखला का निर्मार हो रहा है यानि यहाँ पर बी उप्सन बिल्कुल ही सही हो जायाएगा यहाँ पर दिखिए जो घास है वो क्या होता है यहाँ पर उत्पादक हो अगला प्रश्न से कौन प्रात्मी को भोगता है देक्सा अगला प्रश्न से 36 नमबर प्रश्न है कि इसमें से कौन प्रात्मी को भोगता ये घ्र anytime फानी हिरुन पर ब हुँ प्र! तो यहाँ पर प्रश्ण पूछ रहा है कि इन में से कौन प्राथमी को भोगता है, तो जो हीरण है यह क्या है प्राथमी को भोगता है इसे आपको याद रखना है, यहाँ यहाँ पर B-Option बिलकोली सही हो जाएगा, आइए देखते हैं अगला प्रश्ण 32 नमबर, 32 नमबर प बताना है कि निमन में से कौन backustkt के लिए उतरदाई है, तो जो carbon dioxide होता है, यह basमी को बिलकोली सही हो जाएगा, और जो carbon dioxide होता है यह Vyumandal में कितना पाए जाता है, तो 0.03% पाए जाता है. इसे आपको याद रखना है, और यहाँ पर दिके oxygen कितना पाए जाता है, तो इंट्रोजन गैस कितना पाया जाता है तो 78% पाया जाता है तो ये भी साथ में आपको याद रखना है आईए देखते हैं अगला प्रशने 33 नंबर 33 नंबर प्रशने है कि निमन में से कौन पर्यावरण के लिए अनुकुल नहीं है ए उपसे ने पैदल चलना बी उपसे ने साइकिल से चलना यहाँ पे सी उपसे ने मोटर साइकिल से चलना डी उपसे ने इन में से कोई नहीं है यहाँ पे आपको बताना है कि निमन में से कौ तो जो सर्दार सरोहर बांध किस नदी पर इस्तित है तो जो सरदार सरोहर बांध है ये नर्मदा नदी पर इस्तित है इसे आपको याद रखना है यहां पर B.O. बिल्कुली सही हो जाएगा यह देखते हैं अंतीम प्रश्ण 35 नंबर प्रश्ण है कि उत्पादक भोजन बनाने के लिए क्या करते हैं तो परकास संसलेशन की किरिया करते हैं इसे आपको याद रखना है यहाँ पे ए उप्सन बिल्कुली सही हो जाएगा यहाँ पे हम आपको 35 अब्जेक्टी प्रश्ण बता चुके हैं जो आपके बोड परिच्छा के लिए काफी महत्पुड है तो अगर इसमें से जो भी प्रश्ण आपको याद नहों तो प्लीज आप लोग उसे नोटबुक पिलिक के याद कर लीजेगा और उसका समय समय पे आप लोग रिविजन करते रहिएगा यहाँ पे बहुत दिन बाद हम यहाँ पे क्लास ले रहे हैं इस क्या हो गया था हमारा तबियत थोड़ा सा खराब हो गया था इसलिए यहाँ पे हम क्लास नहीं ले पा रहे थे अब स आपका यहाँ पे सुबह में 5 बजे भी class चलेगा आज और यहाँ पे डेली साम 7 बजे यहाँ पे class चलेगा तो यहाँ पे डेली साम 7 बजे class चलेगा तो यह दोनों ही class आप लोग कीजिए यहाँ पे जो सुबह में 5 बजे class होगा वो subjective का होगा और जो साम में 7 बजे class होगा व और ये प्रश्ण को हम आपको पढ़ा चुके हैं तो प्लीज आप लोग गलत आंसर मत दीजिएगा कि मानों के हिर्दय में कितने कोस्ट होते हैं जरूर हमें कोमेंट करके बताईएगा अगर आपका जवाब सही है तो हम आपके कोमेंट का रिपलाई जरूर देंगे वीडिय प्रस नोटिफिकेशन पहुंचता रहें थेंक्यू फूर वाचिंग मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक अपना ध्यान रखिए मनला आके पढ़ाई कीजिए टेक केर इंड बाए